हेलो फ्रेंड्स, आपका Dharamshila Kitchen में फिर से स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं आप लोग का मनपसंद फ्राइड राइस। आज मैं रेस्टोरेंट स्टाइल में बना के दिखाऊँगी। फ्राइड राइस बहुत टेस्टी बनता है और दो मिनट में बना के दिखाऊँगी। तो चलिए ज़्यादा बातें नहीं करते, शुरू करते हैं रेसिपी। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन को दबाइए कि नए नए वीडियो को नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। फ्राइड राइस बनाने के लिए सबसे पहले हम चावल बनाएँगे। तो उसके लिए मैंने लिया है एक गिलास चावल। अपने हिसाब से कोई भी चावल ले सकते हैं। मैंने बासमती राइस लिया है। इसको साफ पानी से धो लेते हैं और आधे घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। तो इसको साइड में रख देते हैं और गैस पे पतीला चढ़ाते हैं। तो मैंने गैस जलाया है और पानी रखा है पतीले में, इसके ऊपर रख दिया, ढक देते हैं। उबाल आने के बाद हम चावल डालेंगे। तो आप देख सकते हैं पानी अच्छे से उबल रहा है। अब इसमें डाल देते हैं चावल। चावल को डाल के आपको चलाना नहीं है, छोड़ दीजिए, नहीं तो चावल टूट जाएगा। ऑलरेडी ये फूला हुआ है। तो चावल देखिए पक गया है। अब चेक करते हैं। तो चावल हमारा अच्छे से पक गया है। अब इसका पानी निकाल लेते हैं। तो मैं आपको नीचे रख के बता रही हूँ, अच्छे से पक गया, इसका पानी निकाल लिया। आप इसको थाली में फैला लीजिए कि अच्छे से ठंडा हो जाए। चावल ठंडा हो रहा है तब तक हम वेजिटेबल को फ्राई कर लेंगे। तो वेजिटेबल फ्राई करने के लिए हम कढ़ाई बैठाया है गैस पे। कढ़ाई को मैंने हाई फ्लेम पे गरम किया है। इसमें डाले हैं दो चम्मच तेल। वैसे तो चाइनीज में, चाइनीज कढ़ाई में फ्राई करने में और बनता है, तो मैंने नॉर्मल ही कढ़ाई लिया है। इसमें डाल रही हूँ बारीक कटी हुई लहसुन और हरी मिर्च, और डाल रहे हैं प्याज बारीक कटा हुआ और गाजर। प्याज को मैंने हरा वाला यूज किया है। हरा वाला जो पत्ता वाला प्याज रहता है ना, उसको मैंने लिया है। तो पत्ता को साइड में रखा है, उसका प्याज मैंने यूज किया है। उसी से हमारा फ्राइड राइस का टेस्ट आता है। इसको 30 सेकेंड तक फ्राई करेंगे सारे चीज़ों को। आप देख सकते हैं जल्दी से पक गया क्योंकि मैंने बहुत बारीक बारीक गाजर काटा था। आप चाहे तो यहाँ पे बीन्स भी डाल सकते हैं थोड़ा सा। मेरे पास बीन्स नहीं था इसीलिए मैंने बीन्स नहीं डाला है। तो थोड़ा सा मैंने शिमला मिर्च डाल दिया है। कलरफुल वेजिटेबल दिखता है तो बहुत अच्छा दिखता है। और डालते हैं एक चम्मच डार्क सोया सॉस।
इसमें डालेंगे एक चम्मच रेड चिली सॉस। एक चम्मच के अंदर डाल रही हूँ ग्रीन चिली सॉस। इसमें डालेंगे, थोड़ा मिक्स कर लेते हैं, फिर इसमें डालेंगे नमक। नमक थोड़ा सा डालना है, क्योंकि सारे चीज़ों में नमक रहता है सॉस में। इसमें डालते हैं वन पिंच ब्लैक पेपर। इसमें डालेंगे हरा प्याज का पत्ता। मैंने बारीक काट लिया था। और इसमें डालते हैं चावल। ये अच्छे से ठंडा हो गया है, इसको फैला लिया था। इससे हमारा खिला खिला फ्राइड राइस बनता है। अब देख सकते हैं चावल के दाना हमारा एक एक है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो मैं कढ़ाई को ही उछाल उछाल के कर रही हूँ, क्योंकि उन लोग का टॉस रहता है, टॉस वाला पकड़ के अच्छे से चाइनीज़ वाला में फ्राई करते हैं मस्त। तो हमारा इसी से भी फ्राइड राइस मस्त बनेगा। खुशबू बहुत अच्छी बन आ रही है। मेरा फ्राइड राइस तो बन गया है, अब आपका बारी है। तो जल्दी से अपने घर पे बनाइए और खाइए और मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा। तो मैंने तो फ्राइड राइस बना लिया है, अब इसको बाउल में निकाल लेते हैं। तो खाइए, खुश रहिए, मस्त रहिए, फिर मिलते हैं नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।